सर एग्जाम बिल्कुल सर पर है, कोई तो हमें बता दे कि एग्जाम वाले दिन क्या ले जाना है, कोई कैसे ले जाना है, कितना ले जाना है। बड़ी एंजाइटी हो रही है मुझे, मेरे दिमाग में, कोई तो मुझे बता दे। तो बिल्कुल घबरा क्यों रहे हो? So what to fear when your brother is here. आपके आशु भैया आ गए हैं ये सेशन लेके। आपके सिर्फ पाँच मिनट लूँगा ये बताने के लिए कि जो अब आपका एग्जाम आने वाला है CLAT 2024 का, उसमें आपको क्या-क्या अपने साथ उस दिन ले जाना चाहिए और क्या चीजें आपको नहीं ले जानी चाहिए। तो आपको इस सेशन में मैं यही बताऊँगा, तो सेशन के एंड तक आप जरूर बने रहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और जब वहां पहुँचते हैं तो आपका एंजाइटी लेवल ऑलरेडी ज्यादा बढ़ जाता है, जब आपको समझ नहीं आता कि आपके वॉलेट में जो चीज है उसको कहाँ रखें या आपके पास जो फोन है उसको कहाँ डिपॉजिट करें और अगर कहीं बैग लेके गए हैं तो उसको कहाँ रखें। तो ये सारी चीजें, क्या चीज लेके जाएँ क्या नहीं लेके जाएँ, यही है इस सेशन का माध्यम। तो चाहिए देखते हैं, चेकलिस्ट देख लो भाई, सबसे पहले चेकलिस्ट देख लो क्या क्या चीजें आपको ले जानी है अपने साथ। तो पहली चीज जो आपको यहाँ पे ले जानी है भैया, एडमिट कार्ड मत भूल जाना, एडमिट कार्ड बिल्कुल मत भूल जाना। बहुत सारे लोग प्रॉब्लम हो जाते हैं, तो एडमिट कार्ड आ चुका है CLAT 2024 का, इसको बिल्कुल मत भूल जाना। इसकी प्रिंट आउट ले लो, दो कॉपी करवा लो, दो कॉपीज करवा लो और इसको बिल्कुल मत भूल जाना। और अपने साथ अच्छे से बहुत बढ़िया जगह से इसे करवा लो, कलर्ड करवा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दस रुपए लगेंगे, बीस रुपए लगेंगे, लेकिन अच्छा लगेगा कि लेके गए। दो कॉपीज करवा के एडमिट कार्ड ले जाओ। उसके बाद वैलिड आईडी प्रूफ ओरिजिनल में, ओरिजिनल में अपने पास एक वैलिड आईडी प्रूफ रख लो, ठीक है। उसकी फोटोकॉपी मत लेके जाना, ओरिजिनल अपने साथ लेके जाना, क्योंकि कहीं सेंटर्स पे हमने देखा है कि वो आपका फोटोकॉपी या फिर अपने डिजिटल उसको नहीं मानते। डिजिटल दिखाने के लिए फ़ोन आपके पास होगा नहीं तो कैसे दिखाओगे, तो इसलिए अपने पास एक ओरिजिनल कॉपी में, हार्ड कॉपी में अपने साथ वैलिड आईडी प्रूफ लेके जाना। उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ दो अपने पास रख लेना, दो अपने पास रख लेना। कुछ जगह पे वो मांग लेते हैं आपसे, अगर मांग ली तो एटलीस्ट आपके पास होनी चाहिए, तो कम नहीं होनी चाहिए चीज, ज्यादा भले ही ले जाओ, कम नहीं होना चाहिए। तो इसलिए दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ऑलरेडी, जो शायद अगर आपने अपलोड करते वक्त, फॉर्म अपलोड करते वक्त डाली होगी, अगर उसी का कॉपी है आपके पास तो वही ले जाइए, वरना कोई और दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ले जाए। अब पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी प्रोफेशनल वाली लेके जाइएगा, ये नहीं कि कहीं शादी में गए थे उसको पासपोर्ट साइज में कटवाया और ले गए, नहीं, वो मत ले जाइएगा। Water bottle, transparent water bottle allowed होती है, वाटर की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। पेपर देते वक्त, पेपर के समय पे बहुत स्ट्रेस होता है, बहुत एंजाइटी होती है। उस स्ट्रेस और एंजाइटी को कम करने के लिए पानी के सिप थोड़े-थोड़े लेते रहो तो आपके स्ट्रेस और एंजाइटी कम हो जाएगा। तो इस वजह से वाटर बॉटल लेके जाएँ, लेकिन कोई भी ज़्यादा डेकोरेटिव वाटर बॉटल या वो लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, वो बिल्कुल अलाउ नहीं करेंगे, बाहर रखवा लेंगे और फिर ज़्यादा आपका दिल दुखेगा कि अरे लेके भी आए और अंदर नहीं ले जा पाए। तो इसलिए वाटर बॉटल ट्रांसपेरेंट लेके जाइए, बिल्कुल अच्छे से वहाँ पर रख दीजिए और अपना पानी धीरे धीरे जैसे ही स्ट्रेस लगे पीते रहिए।
एक्स्ट्रा पेन्स रख लो भैया, और कोई फाउंटेन पेन, जेल पेन ले जाने की जरूरत नहीं है। बॉल पेन लेके जाइए अपने साथ, वही अलाउड होता है। तो बॉल पेन्स के एक्स्ट्रा पेन्स रख लीजिए, कई बार ज़रूरत पड़ जाती है, एक ख़राब हो गया, कहीं गिर गया, तो एटलीस्ट एक और आपके पास पेयर में होगा। तो ये ज़रूर अपने साथ ये चीज़ चेकलिस्ट को देख लो। मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ, इसको प्लीज़ देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो और ये चेकलिस्ट आपकी ऑलरेडी रेडी हो जानी चाहिए। अगला चीज़ यहाँ पर देखते हैं हम, थिंग्स नॉट टू कैरी। भैया घड़ी, आप बहुत ज़्यादा डिजिटल वॉच और आपकी जो कहीं महँगी सी घड़ी थी वो पहन के फ्लॉन्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वहीं रखवा लेंगे आपसे, और रखवा लेंगे तो फिर दिल दुखेगा और डर लगता रहेगा कि यह मेरी घड़ी को कोई लेना जाए। आपकी घड़ी जो आपको बड़े प्यार से आपके पापा ने, मम्मी ने, ताई ने, चाचा ने, चाची ने, आपकी गर्लफ्रेंड ने, आपको बॉयफ्रेंड ने, उनने दी थी, और वो जब खो जाएगी तो बड़ा दुख होगा। तो इसलिए भैया उसको वॉच को बिल्कुल ले जाने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल वॉच अगर आप पहन के जाना चाहें तो आप पहन के जा सकते हैं। इलेबोरेटिव डिजिटल वॉचेज और आपको पहन के जाने की ज़रूरत नहीं है, वो अलाउ नहीं करेंगे, वो वहीं आपके पास बाहर रखवा लेंगे और फिर वो कहीं खो जाए, इधर उधर हो जाए तो वो सेंटर वालों की जिम्मेदारी नहीं होती। कैलकुलेटर, भैया एग्जाम है, मजाक नहीं चल रहा है, तो ये सोच रहे हो कि कैलकुलेटर लेके जाएंगे कि गैजेट्स लेके जाएंगे साथ में, तो वो कोई अलाउड नहीं करेगा आपको। बिल्कुल आपको अच्छे से कैलकुलेटर वगैरह सब घर पे छोड़ के आएंगे, कैलकुलेटर्स आपके एग्जाम में अलाउड नहीं होते। उसके बाद rough sheets provided by the centre, अपने आप से आप रफ शीट नहीं ले जा सकते। आपको अगर रफ शीट चाहिए तो आप अपने सेंटर से ही आपके एग्जाम सेंटर पे आपको मिल जाएगी जब आप अंदर चले जाएंगे। अदरवाइज आपके क्वेश्चन बुकलेट के पीछे भी कुछ जगह दी रखी होती है जहां पर आप अपना रफ वर्क कर सकते हो। कुछ एग्जाम्स में होता है, कुछ एग्जाम में नहीं होता है। जहां नहीं होता तो शायद आपको वो एक रफ शीट देते हैं, लेकिन आप बाहर से कोई भी रफ शीट वहां पर नहीं ले जा सकते। कपड़ों में ध्यान रखिए कि कुछ ऐसे कपड़े पहन के जाएं तो थोड़े से अच्छे लूज से हों, ज़्यादा टाइट कपड़े पहन के जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको अननेसेसरी अनकंफर्ट होगा, अनकंफर्ट होगा तो एंजाइटी होके पेपर में भी आप प्रॉब्लम दे के चले जाएंगे, तो वो मत करिए। दूसरी चीज़ आप इसमें क्या करें आ, कि जब आप जाएं वहां पर तो इलेबोरेट मेकअप करके मत जाइए, रिंग्स वगैरह ये ज़्यादा ना मत के जाइए, कम अच्छे से ड्रेस होके जाइए। जो गर्ल्स हैं वो अपने बाल बांध लें और ज़्यादा परफ्यूम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ना लगा के जाएं, अच्छे से कंफर्टेबल होके जाओ, सो दैट पेपर को अच्छे से दो, कंसंट्रेशन बनी रहेगी। तो ऐसा आप ड्रेसअप होके वहाँ पर जा सकते हैं। ज़्यादा हैवी कुछ खा के ना जाएं क्योंकि पढ़ने वाला पेपर है तो नींद आ सकती है, तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान में यहाँ पर रख सकते हैं। आगे देखते हैं कुछ वैलिड आईडी प्रूफ कौन से हो सकते हैं। आधार कार्ड सबसे बेस्ट है, तो आधार कार्ड अगर आप लोगों के पास है अपना तो फटाफट से आधार कार्ड को ओरिजिनल कॉपी लेके जाएंगे आप अपने साथ में वहां पर, क्योंकि वो आधार कार्ड देखते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस, इंडियन पासपोर्ट या फिर पैन कार्ड। ये मैंने इस ऑर्डर में इसलिए लिखा है क्योंकि पैन कार्ड मैं जनरली सजेस्ट नहीं करता हूँ as a valid ID proof लेके जाएं, क्योंकि कुछ सेंटर्स पे पैन कार्ड को आईडी प्रूफ नहीं माना जाता है, तो अननेसेसरी बेकार में आपको you know anxiety हो जाए लास्ट मोमेंट पे, तो उससे बेटर है आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या इंडियन पासपोर्ट ऐसी चीज ले जाएँ जिसको एज अ आप आइडेंटिटी प्रूफ वहाँ पर दिखा सकते हो। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट अगर आप यहाँ पे देखते हो, थिंग्स टू बी नोटेड, भाई Exam Date देख लो, कहीं बहुत बार ये हो जाता है कि ऊपर नीचे हो जाती है डेट, तो सब लोगों का CLAT 2024 का exam थर्ड दिसंबर को है, ठीक है। टाइमिंग देख लो कब है आपका पेपर, दो बजे से है, दो से चार के बीच में आपका पेपर है, तो आप ये देख लो। तो एग्जाम टाइमिंग तो देख लीजिए, उसे कंफर्म कर लीजिए क्या है टाइमिंग, चेंज तो नहीं होगी, वही है या नहीं है। सेंटर कौन सा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेंटर कहाँ पर है, तो कोशिश करो अगर आप उसी जगह रहते हो, उसी सिटी में रहते हो, तो एक दिन पहले जाके अपना सेंटर देखा हो, घर से कितना दूर लगेगा। रिपोर्टिंग टाइम देख लो कि वहाँ पर कितने बजे का है, कितने बजे आपका गेट क्लोजर हो जाएँगे। लास्ट ईयर की बात बता देता हूँ बच्चे आपको, हम गए हुए थे ग्राउंड रियलिटी पे कोर्स को कवर करने के लिए, एग्जाम सेंटर को कवर करने के लिए, और हमने वहाँ पे देखा कि बहुत सारे बच्चे भागते दौड़ते पहुँच रहे हैं आखिरी मोमेंट पे। कुछ लोगों तो गेट बंद हो गया था और उनको अंदर जाने ही नहीं दिया, बड़ी दिक्कत हुई थी उन बच्चों को। सोचो कैसा तो आपका माइंडसेट होगा और कैसे आप स्ट्रेस में आ जाएँगे। तो ये बिल्कुल मत करिए, गेट क्लोजर का टाइमिंग देख लो, कौन से टाइम के बाद आपको अंदर एंट्री नहीं मिलेगी, रिपोर्टिंग टाइम देख लो, ये सब चीजें आपको बहुत फायदा देंगी। लोकेशन कहाँ पर है आपका टेस्ट सेंटर, कितनी दूर है, कहीं कहीं बहुत बाहर भीड़ में तो नहीं है जहाँ पर जाने के लिए आपको सोचना पड़ेगा, तो टाइम लेके चलो so that at least test centre पे आप एक घंटा पहले या आधा घंटा पहले पहुँच जाओ, फिर थोड़ा सा रिलैक्स कर लो, शांत करो, जेन मोड में आ जाओ और फिर अपना पेपर देने चले जाओ। जाते जाते बस आपको एक चीज कहूंगा बच्चों कि some people want it to happen, some wish it would happen, and others make it happen. You want to be that person that will make it happen. बिल्कुल भी एंजाइटी लेने की जरूरत नहीं है मेरे बच्चों, आप लोगों ने प्रिपरेशन बहुत अच्छी से करी है, ढंग से करी है, and trust me you will be there who will clear this paper with finesse. Alright, take care everybody, see you and all the very best.